इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं EKI ENERGY लिमिटेड के बारे में, जिसने कि आज के दिन अपने क्वार्टर फोर के नंबर्स पब्लिश किए। कंपनी ने दोस्तों क्वार्टर थ्री के बाद अपने क्वार्टर फोर के नंबर्स अनाउंस नहीं किए हैं। तो कंपनी ने आज के दिन अपनी क्वार्टर फोर की अर्निंग्स रिलीज़ करी, देन बाद में क्वार्टर वन दो हज़ार चौबीस का जो डेटा है वो बाद में हमें देखने को मिलेगा। बट इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कंपनी के क्वार्टर फोर के नतीजे, जो कि कंपनी आज पब्लिश कर चुकी है। आज इनकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग थी, जो कि आप देख सकते हैं तेईस सितंबर 2023 को। और जो आज के दिन अनाउंसमेंट हमें देखने को मिल रही है, पहली चीज़ कंपनी के standalone and consolidated result for the quarter and financial year ended इकतीस मार्च 2023। तो चलिए डिस्कस करते हैं कि कंपनी के जो इस बार के नतीजे रहे वो हमें कैसे देखने को मिल रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं कि कंपनी की जो क्वार्टर फोर की अर्निंग्स है वो हमें इस बार कैसे देखने को मिल रही है। तो डिटेल्स आपके सामने और सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ में बात करने वाले। क्वार्टर फोर की अर्निंग्स फर्स्ट रो में, देन क्वार्टर फोर मार्च 2022 की अर्निंग्स है, देन आपको क्वार्टर थ्री का डेटा देखने को मिलेगा, जो कि दिसंबर का डेटा आपको थर्ड रो में देखने को मिलेगा। नंबर सारे लैक्स में इन करोड़ में बात करने वाले हम लोग। तो चलिए देखते हैं कंपनी की टोटल इनकम, जो कि अगर आप देखेंगे तो ईयरली बेसिस पे 475 करोड़ से इस बार कम होकर 95 करोड़ पे आ गई, और क्वार्टरली की बात करें तो 396 करोड़ से कम होकर 95 करोड़ पे। तो इस बार की जो इनकम रही क्वार्टर फोर की वो हमें क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह कम देखने को मिल रही है। टोटल अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो ईयरली एक्सपेंसेस 330 करोड़ से कम होकर 149 करोड़ पे आ गए, और क्वार्टरली 352 करोड़ से 149 करोड़ पे। तो जिस तरीके से इनकम कम रही है ईयरली प्लस क्वार्टरली सेम हमें खर्चे भी ईयरली और क्वार्टरली कम देखने को मिल रहे हैं। बट इस बार हमें इनकम से ज़्यादा कंपनी के एक्सपेंसेस देखने को मिल रहे हैं, तो ऑब्वियसली कंपनी को क्वार्टर फोर में लॉस हुआ है। तो डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स एडजस्टमेंट कंपनी को क्वार्टर फोर में कितना प्रॉफिट और लॉस हुआ था, जो कि मार्च 2022 में 105 करोड़ का प्रॉफिट था, वो इस बार क्वार्टर फोर में 38 करोड़ के लॉसेस हुए। और अगर बात करी जाए कंपनी की क्वार्टरली परफॉर्मेंस की, तो दिसंबर 2022 में कंपनी को तीन सौ, सॉरी, थर्टी वन करोड़ का प्रॉफिट था, जो कि इस बार 38 करोड़ का लॉस हुआ। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह इस बार हमें लॉसेस देखने को मिल रहे हैं। बात करते हैं कंपनी के ईपीएस की, जो कि ईयरली 38.26 से इस बार नेगेटिव का 13.96 पे आ गया और क्वार्टरली 11.62 से हमें नेगेटिव का 13.96 पे देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे EKI ENERGY के क्वार्टर फोर के नंबर्स। तो कंपनी की अगर क्वार्टर वन की अर्निंग्स की बात करें तो बिल्कुल कुछ टाइम बाद हमें देखने को मिलेंगी। तो फिलहाल अगर बात करी जाए आज के दिन कंपनी ने क्वार्टर फोर के नतीजे अनाउंस किए, जो कि कुछ खास हमें देखने को बिल्कुल भी नहीं मिल रहे हैं। तो आपके पास EKI ENERGY के कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।